प्यारे विद्यार्थियों, आप देख रहे हैं 805 जो आपका पेपर होगा, पाठ्यचर्या शिक्षण प्रेषण तकनीकी का एकीकरण। तो इसके सारे एमसीक्यू साथ ही साथ आपके वन मार्क्स के जो क्वेश्चंस बनते हैं, फिलअप्स बनते हैं और बड़े जो two, three, four, five marks के जो क्वेश्चंस बनते हैं, सारे इस वीडियो के माध्यम से हम देखने वाले हैं। तो बड़े ध्यान से इस वीडियो को चेक कर लेना और समझ लेना। पहला जो क्वेश्चन है, रैम क्या है, इसका पूरा नाम बताइए। तो रैम कंप्यूटर की मेमोरी का एक प्रकार है जिसके अंतर्गत डाटा स्थायी रूप से संग्रहित रहता है और इसका पूरा नाम जो है रैंडम एक्सेस मेमोरी है, ठीक है। दूसरा जो क्वेश्चन है, इसमें क्या पूछा गया आपसे, तकनीकी के अनुसार कंप्यूटर कितने प्रकार के हैं? तो तकनीकी की दृष्टि से कंप्यूटर जो है तीन प्रकार के होते हैं। इसमें आपका पहला होता है एनालॉग कंप्यूटर, दूसरा होता है डिजिटल कंप्यूटर और तीसरा होता है हाइब्रिड कंप्यूटर। इसके बाद माउस क्या है? माउस चूहे की आकृति का होता है जिसके द्वारा आप बिना कीबोर्ड का उपयोग किए बिना कंप्यूटर को नियंत्रित कर सकते हैं। बहुत सिंपल सी डेफिनेशन दी गई है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, माउस कितने प्रकार के होते हैं? तो माउस के जो प्रकार है आपको तीन प्रकार लिखने हैं। इसमें पहला जो प्रकार है इसमें ऑप्टिकल माउस, दूसरा जो है मैकेनिकल माउस, तीसरा जो है तार रहित या वायरलेस माउस बोला जाता है। इसके बाद जो है सिस्टम सॉफ्टवेयर क्या है? ऐसे प्रोग्राम का समूह जो कंप्यूटर के सिस्टम की क्रियाओं को संचालित और नियंत्रित करता है, सिस्टम सॉफ्टवेयर कहलाता है, ठीक है। तो सिस्टम सॉफ्टवेयर का जो क्वेश्चन है आपका इस तरह से बनेगा, इसका आंसर इस तरह से लिखना है आपको। सॉफ्टवेयर के प्रकारों के नाम बताइए। तो सॉफ्टवेयर के अनेक प्रकार होते हैं, मुख्यतः सॉफ्टवेयर के तीन भाग होते हैं। इसमें सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है और एक यूटिलिटी सॉफ्टवेयर होता है। इसके बाद सातवां जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है आपसे, प्रमुख सर्च इंजनों के नाम लिखिए। तो सर्च इंजन में आपका गूगल भी है, बिंग भी है और एक याहू भी है, ठीक है। ये तीन प्रमुख सर्च इंजनों में आते हैं। इसके बाद में नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, आई कॉन्सेट का पूरा नाम बताना है। तो आई कॉन्सेट का पूरा नाम है international conference on nano science and technology, जिसको हम हिंदी में बोलेंगे सूक्ष्म विज्ञान एवं तकनीकी का अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन, ठीक है। तो ये इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद में नौवां क्वेश्चन है, जॉयस्टिक किसे कहते हैं? तो यह कंप्यूटर की एक इनपुट डिवाइस है जिसका प्रयोग कंप्यूटर में गेम खेलने के लिए किया जाता है। इसमें लगी स्टिक को प्रत्येक दिशा में घुमाया जा सकता है। इसके बाद जो दसवां क्वेश्चन है, हार्डवेयर क्या है? कंप्यूटर के अंतर्गत दिखाई देने वाले सभी भाग हार्डवेयर कहलाते हैं, जैसे मॉनिटर, कीबोर्ड, स्पीकर इत्यादि। सूचना क्या है? एक व्यक्ति द्वारा दूसरे व्यक्ति को अपने भाव प्रकट करने का कार्य सूचना कहलाता है। इसके बाद में संप्रेषण का अर्थ क्या है? किसी विचार या संदेश को एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचाना संप्रेषण कहलाता है। इसके बाद में है तकनीकी क्या है? तकनीकी एक क्रमबद्ध ज्ञान तथा क्रिया है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है, सूचना एवं संप्रेषण तकनीक से क्या आशय है? सूचना एवं संप्रेषण तकनीक के अंतर्गत सभी प्रकार के श्रव्य कौमा दृश्य सामग्री व तकनीक से है।
जिससे सूचनाओं का आदान प्रदान होता है। इसके बाद डब्ल्यू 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 का पूरा नाम बताना है तो वर्ल्ड वाइड वेब वेब बोलते हैं इसको, वर्ल्ड वाइड वेब, ठीक है? तो ये ध्यान रखना है, वर्ल्ड वाइड वेब बोलते हैं। वीसीआर का पूरा नाम वीडियो कैसेट रिकॉर्डर होता है। इसके बाद नेटवर्क का सबसे छोटा रूप जो है उसको हम लैन कहते हैं। इंटरनेट क्या है? तो इंटरनेट पूरे विश्व में फैले कंप्यूटर का एक नेटवर्क है जिसके द्वारा है सूचनाएँ आदान प्रदान की जाती हैं। और इसमें ऑक्सिलरी मेमोरी को और किस नाम से जाना जाता है? तो बैकअप भंडारण के नाम से इसको जाना जाता है। आईसीटी से क्या अभिप्राय है? तो इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, सूचना संप्रेषण तकनीक जो है इसको बोला जाता है। इसके बाद में जी आई एस किस प्रकार की सूचना प्रणाली है? तो ये भौगोलिक सूचना प्रणाली है। इसके बाद में एम ओ ओ सी क्या है? तो एम ओ ओ सी इंटरनेट के जरिए दूरस्थ शिक्षा का माध्यम है, दूर दूर तक शिक्षा इससे पहुंचाई जाती है। एम ओ ओ सी का फुल फॉर्म क्या है? तो मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्स होता है। इसके बाद में है आपका मुख्यतः कंप्यूटर की भाषा को कितने भागों में बांटा जा सकता है? तो इसको दो भागों में बांटा जाता है। ई लर्निंग क्या है? इलेक्ट्रिकल डिवाइस, इलेक्ट्रिक डिवाइस और डिजिटल मीडिया से शिक्षा प्राप्त करना ही ई लर्निंग कहलाता है। सबसे सिंपलेस्ट वर्ड में जो आंसर्स आपको दिए जा रहे हैं ताकि आप आसानी से याद कर पाएँ। कंप्यूटर किसे कहते हैं? कंप्यूटर का शाब्दिक अर्थ होता है गणना। हिंदी में इसे संगणक कहते हैं। कंप्यूटर इलेक्ट्रॉनिक उपकरण है जो डाटा का को आदान प्रदान करता है या डाटाओं का आदान प्रदान करता है। इसके बाद है मॉडेम क्या है? मॉडेम एक ऐसा उपकरण है जिसके माध्यम से टेलीफोन लाइन के जरिए कंप्यूटर को इंटरनेट नेटवर्क से जोड़ा जाता है। रिसाइकिल बिन क्या है? सभी को पता है। रिसाइकिल बिन वे में वे फाइल्स डॉक्यूमेंट स्टोर होते हैं जिन्हें हम डिलीट कर देते हैं और आवश्यकता पड़ने पर हम इन्हें पुनः प्राप्त भी कर सकते हैं और ज़रूरत होने पर इन्हें खाली भी किया जा सकता है। वेब ब्राउज़र क्या है? यह एक प्रकार का सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन है जो विभिन्न प्रकार की सूचनाओं और आंकड़ों को प्रस्तुत करता है। और किन्हीं पांच वेब ब्राउज़रों के आपको नाम लिखने हैं तो बहुत सारे वेब ब्राउज़र हैं, उनके नाम लिख सकते हैं। गूगल क्रोम है, ओपेरा है, सफारी है, फायरफॉक्स है, मोजिला है, बहुत सारे हैं। इसके बाद में आपका टेली कॉन्फ्रेंसिंग क्या है? तो टेली कॉन्फ्रेंसिंग एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक माध्यम है जिसके जिसके माध्यम से किसी विषय पर दो या दो से अधिक पक्षों या दो से दो या दो से अधिक लोगों के मध्य जो है अलग-अलग स्थानों पर रह करके चर्चा की जा सकती है। ट्विटर को परिभाषित कीजिए तो स्टीवन जॉनसन के अनुसार ट्विटर सोशल मीडिया का एक नेटवर्क, एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो कि फॉलोअर के सिद्धांत पर कार्य करता है, जिसमें इसमें जिन लोगों को फॉलो किया जाता है उनके द्वारा ट्वीट की ट्वीट की गई सामग्री फॉलोअर के पास पहुंच जाती है। और यहाँ पे सर्वे मंकी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो सर्वे मंकी का जो मुख्यालय है।
ये आपका सेन मेटियो सेन मेटियो, ठीक है, ये जगह है सेन मेटियो। खाली स्थान भी बन सकता है, वन वर्ड भी बन सकते हैं और आपके फिलअप्स भी बन सकते हैं। ध्यान रखना है आपको, ये एमसीक्यू भी बन सकते हैं, जितने क्वेश्चंस बताए जा रहे हैं बड़े ध्यान से पढ़ना है। इसमें जो जो वन वर्ड के दिख रहे हैं उसमें एमसीक्यू बन सकता है, फिलअप्स बन सकता है, ठीक है। और ये जो बाकी देख रहे हैं वन और टू मार्क्स के क्वेश्चन भी बनेंगे। नीचे हम थ्री फोर फाइव मार्क्स के क्वेश्चंस भी देखेंगे। यूनाइटेड स्टेट्स में स्थित है, ठीक है, यूएसए में स्थित है। अच्छा, सेज मैथ क्या है? तो सेज मैथ कंप्यूटर आधारित एक प्लेटफॉर्म है जिसके माध्यम से बीजगणित प्रयोगों और व्याख्याओं को एक डिजिटल सॉफ्टवेयर जो है प्रदान करता है, या कह सकते हैं ये डिजिटल सॉफ्टवेयर है। अच्छा, ब्राइस्टो ब्राइट स्टॉर्म क्या है? तो bright storm e learning website है जिसके माध्यम से छात्र छात्राएँ ऑनलाइन लर्निंग के माध्यम से इस वेबसाइट पर शिक्षा संबंधी वीडियो देख करके अध्ययन की सुविधा प्राप्त करते हैं। अच्छा, फिजियोन क्या है? फिजियोन भौतिक विज्ञान से संबंधित एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। तो याद रखना है, कभी आपसे भौतिक विज्ञान का सॉफ्टवेयर पूछ सकता है कि निम्न में से भौतिक विज्ञान का सॉफ्टवेयर कौन सा है, ठीक है, इस तरह से पूछा जाएगा। तो ये बहुत सावधानी से क्वेश्चनों को पढ़ना है आपको। इसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया है एनएनबर्ग लर्नर क्या है? तो एनएनबर्ग लर्नर एक ऐसा आई रूब्रिक उपकरण है, आई रूब्रिक जो आ, आप जानते हैं, जो शिक्षक और परीक्षकों के लिए उपयोगी होता है। इसके बाद में भारत में किन सुपर कंप्यूटर का निर्माण किया गया? तो अनुराग और परम दो तरह के सुपर कंप्यूटर्स जो हैं भारत में हैं। इसके बाद में कॉपी करने के लिए सामान्य शॉर्टकट जो है कंट्रोल प्लस सी दबाया जाता है। एम एस वर्ड में कितने मेन्यू होते हैं? तो इसमें नौ मेन्यू होते हैं। और रिसर्च थ्रेसर और स्पेलिंग और ग्रामर और ट्रांसलेट किसके अंतर्गत आते हैं? तो सभी के सभी ये प्रूफिंग के अंतर्गत आते हैं, ठीक है, प्रूफिंग के अंतर्गत आते हैं। कभी कभी पूछता है प्रूफिंग क्या होता है, तो आप लिख दोगे ऊपर वाला जो क्वेश्चन है उसी को आंसर बना दोगे। कंप्यूटर की विशेषताएँ बताइए, तो कंप्यूटर बहुत ज़्यादा गतिशील होता है, इसमें शुद्धता होती है, स्वच ये स्वचालित होता है और सार्वभौमिकता होता है, सभी जगह पे इसका आसानी से उपयोग किया जा सकता है और संग्रहण क्षमता इसकी बहुत ज़्यादा होती है, स्टोरेज कैपेसिटी बहुत ज़्यादा होती है। तो इस तरह से विशेषताएं आप बता करके लिख भी सकते हैं, बड़ा क्वेश्चन आए तो आप इसको डिस्क्राइब भी कर सकते हैं। ई बुक्स का जन्म कब हुआ? तो ई बुक्स का जन्म सन 2001 से माना जाता है। कंप्यूटर के कुछ इनपुट डिवाइसों के नाम लिखिए, जिसमें कीबोर्ड, माउस और लाइट पेन, उसके अलावा बैक वेब कैमरा जो है, कार्ड रीडर और ट्रैक बॉल, और उसके अलावा जो है आपका पंच कार्ड और स्कैनर, सभी के सभी क्या है ये आपके इनपुट डिवाइसेस हैं। गूगल क्या है, इसकी स्थापना कब हुई? तो गूगल एक अमेरिकन मल्टीनेशनल टेक्नोलॉजी कंपनी है जिसकी स्थापना 4 दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे में की गई थी। इसके बाद में ई पोर्टफोलियो क्या है? तो ई पोर्टफोलियो अधिगम संबंधी इलेक्ट्रॉनिक दस्तावेज है, इसे ऑनलाइन पोर्टफोलियो भी कहा जाता है। इसके बाद है आपका यूनिक्स किस प्रकार का ऑपरेटिंग सिस्टम है? Unix multi user operating system है, ठीक है, मल्टी यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम है। ध्यान रखना है, एमसीक्यू भी बन सकते हैं, फिलअप्स भी बन सकते हैं, बहुत अच्छे से तरीके से इन क्वेश्चंस को याद करना।
ब्लेंडेड लर्निंग क्या है? तो ब्लेंडेड लर्निंग एक औपचारिक शिक्षा कार्यक्रम है। इंटरनेट और डिजिटल मिश्रित शिक्षा कार्यक्रम को ब्लेंडेड लर्निंग कहा जाता है। सर्वे मंकी की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो इसका याद रखना है, ये कहाँ पे है इसका मुख्यालय, ये भी आपको याद रखना है। और इसका जो स्थापना है वो क्रिस फिनले और रियान फिनले दोनों के द्वारा की गई थी। इसके बाद में है व्हाट्सएप क्या है? तो व्हाट्सएप मैसेंजर फ़ोनों पर चलने वाला एक मैसेजिंग सेवा है जिसके उपयोग से टेक्स्ट, ऑडियो और वीडियो जो है भेजा जाता है। टेक्स्ट, टेक्स्ट नहीं, टेक्स्ट। उसके बाद में नेक्स्ट है आपका शिक्षा क्षेत्र में तकनीकी अधिगम किन किन माध्यमों से किया जा सकता है? तो यहाँ पर एमसीक्यू शुरू हो चुके हैं, एमसीक्यू देख रहे हैं हम। तो कंप्यूटर के माध्यम से, इंटरनेट के माध्यम से और मोबाइल के माध्यम से भी किया जा सकता है। इसमें सभी ऑप्शन सही हो जाएगा। अच्छा, स्कूल शिक्षा में सूचना संप्रेषण तकनीक का प्रयोग किया जा सकता है, तो वो किया जा सकता है कंप्यूटर नेटवर्क के द्वारा। बी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। सूचना एवं संप्रेषण तकनीक का आकलन किया जाता है, तो ये कंप्यूटर के द्वारा किया जाता है। इसके बाद में नेक्स्ट जो है स्कूल शिक्षा में विषय आधारित सॉफ्टवेयर जो है कौन सा है? तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड भी विषय आधारित होता है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में भी सिखाया जाता है और पावर पॉइंट में भी सिखाया जाता है। ये सभी के सभी सही हैं। इसके बाद जो आपका है स्कूल शिक्षा में सूचना संप्रेषण तकनीकी आधार है, तो कंप्यूटर भी है और ओवरहेड प्रोजेक्ट्स भी है, स्लाइड शोज भी हैं, तो ये सभी के सभी आधार हैं। इसके बाद में भारत में किस सुपर कंप्यूटर का निर्माण किया गया है? तो आपका परम भी है, अनुराग भी है, ये दोनों हैं, तो यहाँ पे सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, ए और बी। कंप्यूटर का शाब्दिक अर्थ क्या है? तो कंप्यूटर को हम संगणक के नाम से जानते हैं, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। माइक्रो प्रोसेसर का विकास कंप्यूटर की किस पीढ़ी में हुआ था? तो चौथे पीढ़ी में हुआ था, चतुर्थ जनरेशन में हुआ था, ठीक है। अच्छा, किस कंप्यूटर को विशेष तकनीकी, और ये फिलिप्स भी बनता है, मैं आगे दिखाता जाऊंगा आपको। इस कंप्यूटर को विशेष तकनीकी और वैज्ञानिक सॉफ्टवेयर के लिए तैयार किया गया, तो उसको बोलते हैं वर्क स्टेशन कंप्यूटर। इसके बाद में कंप्यूटर की द्वितीय पीढ़ी का सामान समय अंतराल माना गया है, तो ये द्वितीय पीढ़ी जो है 1965 से 1975 के बीच में थी। इसके बाद में नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, सन 2002 में माइक्रोसॉफ्ट ने किस कॉन्सेप्ट को लॉन्च किया था? तो डॉट नेट का कॉन्सेप्ट जो है लॉन्च किया गया था। इसके बाद में सर्वप्रथम अबेकस का निर्माण कहाँ हुआ था? तो मेसोपोटामिया में अबेकस का निर्माण हुआ था। अबेकस किस लिए यूज़ किया जाता है ये भी आपसे पूछा जाएगा। कंप्यूटर की स्थायी स्मृति को हम जो है रोम कहते हैं। इसके बाद जो है कंप्यूटर हार्डवेयर की इकाइयाँ जो होती हैं वो तीन होती हैं, हार्डवेयर की तीन इकाइयाँ होती हैं। एम एस वर्ड में मेल मर्ज का अर्थ होता है दो फाइलों को मर्ज कर देना, दो फाइलों को मिला देना।
इसके बाद में हार्ड डिस्क किस मेमोरी का भाग है? तो हार्ड डिस्क जो है सेकेंडरी मेमोरी यानी द्वितीयक मेमोरी का भाग है। अच्छा, पेस्ट करने के लिए सामान्य जो शॉर्टकट की है वो कंट्रोल प्लस वी होती है, ठीक है। कंट्रोल प्लस वी दबाएंगे तो पेस्ट हो जाता है जो कॉपी किया गया है। पावर पॉइंट का प्रयोग किया जाता है तो प्रेजेंटेशन बनाने के लिए किया जाता है। कंप्यूटर में डेटा स्थायी रूप से संचालित होता है तो कौन से मेमोरी में होता है? ये द्वितीय मेमोरी में संचालित होता है। एम एस वर्ड में कितने मेन्यू होते हैं? तो सात मेन्यू जो है एम एस वर्ड में होते हैं। कॉपी करने की सामान्य शॉर्टकट मैंने बताया था आपको, कंट्रोल प्लस सी है। कई क्वेश्चंस जो हैं दो बार भी हो सकते हैं, आप थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। स्लाइड सोटर व्यू के द्वारा हम जो है सभी स्लाइड्स को एक साथ मिनिएचर फॉर्म में देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। एम एस पावर पॉइंट का पूरा नाम जो है माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट है, कभी कभी पूछता है। इसके बाद में एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जो कौन सा है इसमें से, तो विंडोज जो है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है। इसके बाद है शिक्षण का अनुभव प्रतिमान किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया, तो एडगर डेल्स के द्वारा ये प्रतिपादित किया गया था। इसके बाद है निम्न में से जनसंचार का माध्यम है, तो रेडियो भी है, समाचार पत्र भी है और दूरदर्शन भी है, तो ये जनसंचार में आ जाएगा। इसके बाद आपसे पूछा गया है शिक्षण की श्रेष्ठ प्रविधि है, तो फ्लैनल बोर्ड जो है श्रेष्ठ पद्धति मानी जाती है, श्रेष्ठ श्रेष्ठ प्रविधि मानी जाती है। अच्छा, दृष्टिबाधित विद्यार्थियों हेतु जो है ब्रेल डिस्प्ले या ब्रेल लिपि का जो है प्रयोग किया जाता है, ब्रेल लिपि, ठीक है, ध्यान रखना है आपको। आ, उसके बाद में है शैक्षिक तकनीकी में दृष्टिबाधितता के निवारण हेतु उपकरण जो है वो कौन सा है, तो जोज रीजर बोलते हैं, ठीक है, जोज रीजर, तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा। इसके बाद में नेक्स्ट जो पार्ट है इसमें पूछा गया है रेखीय अभिक्रमित अनुदेशन के प्रतिपादक जो हैं वो वाटसन हैं। इसके बाद में आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है थिंक ब्लॉक खाली स्थान का एक ऑनलाइन संस्करण है, तो यहाँ पे आ जाएगा आंसर मैथ का, ठीक है। और कभी-कभी क्या आता है उल्टा भी पूछ लेता है कि डैश ब्लॉक मैथ का, डैश ब्लॉक जो है मैथ का ऑनलाइन संस्करण है, तो थिंकिंग ब्लॉक। इसके बाद में जियो ग्रेबा एक गतिशील गणित का सॉफ्टवेयर है, तो ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, जियो ग्रेबा। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें आपका गणित भी आपका कभी कभी पूछा जियोग्रेबा एक गतिशील खाली स्थान सॉफ्टवेयर है, तो गणित का गणित सॉफ्टवेयर है। अच्छा, सेज का पूरा नाम है तो system of for algebra and geometric experimentation है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है इसका फुल फॉर्म आपको याद रखना है। नासा वर्ल्ड वाइड को समझाइए, national aeronautics and space administration जो नासा के नाम से, जिसे संक्षेप में नासा कहते हैं, संयुक्त राज्य अमेरिका की सरकार अमेरिका की सरकार की शाखा है जो देश के सार्वजनिक अंतरिक्ष कार्यक्रमों और व एरोनॉटिक्स व स्पेसेस संशोधन के लिए जिम्मेदार है। फरवरी 2006 से नासा का लक्ष्य जो है भविष्य में अंतरिक्ष अन्वेषण और वैज्ञानिक खोज और एरोनॉटिक्स संशोधन को बढ़ाना है, ठीक है।
इसके बाद में नेक्स्ट जो है इसमें पूछा गया भौतिक विज्ञान आधारित वेबसाइट या एवं सॉफ्टवेयर को बताइए। तो फिजियन है और उसके अलावा जो है आप दूसरा लिख सकते हैं ब्राइट स्ट्रॉम, ठीक है। तो ये दोनों ही हैं नाम, ध्यान रखना है आपको। रूबी स्टार क्या है आपको बताना है। उसके अलावा वेबसाइट से क्या अभिप्राय है, एक वेबसाइट सार्वजनिक रूप से इंटरनेट पर उपलब्ध वेब पेजों और संबंधित सामग्री का एक संग्रह है जिसे एक सामान्य डोमेन नाम से पहचाना जाता है और कम से कम एक वेब सर्वर पर प्रकाशित किया जाता है। इसके बाद में वेबसाइट का महत्व आपको बताना है। तो इस वेबसाइट में जो है दृश्यता आसान होती है, सरलता से दृश्य दृश्यतापूर्ण होता है और एक साथ में बहुत सारे जो है कंपोनेंट दिखाए जा सकते हैं। इसमें जो है बनाने में बहुत ही कम लागत आती है और ये अपने पूर्ण विश्वसनीयता पर आधारित होता है और इसमें जो भी चीज़ें हैं वो स्पष्ट रूप से आप बता सकते हैं। इसके बाद में है तेरहवा क्वेश्चन जो इसमें तकनीक के माध्यम से अधिगम को सहज बनाया जा सकता है, इसको आपको स्पष्ट करना है। तो आप अपनी मर्जी से बहुत तरीकों से इसको लिख सकते हैं आंसर को। इसके बाद है छात्रों के गुणात्मक एवं मात्रात्मक वर्णन को प्रस्तुत कौन करता है, तो उसका नाम है मूल्यांकन। तो मूल्यांकन की डेफिनेशन भी आप इस तरह से लिख सकते हैं, छात्रों के गुणात्मक एवं मात्रात्मक वर्णन का प्रस्तुतिकरण ही मूल्यांकन कहलाता है। बालकों के सर्वांगीण विकास को गति देने में सहायक होता है, तो ये भी मूल्यांकन होता है। उसके बाद में आपके खाली खालिस्तान जो बन सकते हैं, मूल्यांकन की निरीक्षण विधि खालिस्तान होती है तो कैसी होती है, यहाँ पे आंसर आ जाए गुणात्मक होती है। उसके बाद में शैक्षिक मापन की प्रक्रिया खालिस्तान होती है तो परिणात्मक हो सकती है या होती है। उसके बाद में वस्तुनिष्ठ परीक्षा खालिस्तान होती है तो ये प्रमाणिक होती है। इसके बाद आपका नेक्स्ट है निबंधात्मक परीक्षा के मानक खालिस्तान नहीं होते हैं तो ये विकसित नहीं होते हैं। अपने अध्यापकों के लिए छात्र खालिस्तान होते हैं तो अध्यापकों के लिए वो वो अपरिपक्व होते हैं, मतलब उनको जो है ज़्यादा नहीं आता है। शिक्षक मूल्यांकन से संस्था का खालिस्तान होता है तो शिक्षक मूल्यांकन से संस्था का जो है सुधार होता है। इसके बाद में है सामुदायिक कार्यों में शिक्षकों की खालिस्तान होनी चाहिए तो इसमें रुचि होनी चाहिए। और पाठ्य पुस्तक का निर्धारण खालिस्तान करती है तो अध्ययन समिति करती है। पाठ्य पुस्तक जो है अध्ययन समिति के द्वारा जो है निर्धारित की जाती हैं। अच्छे ई अच्छे ई पोर्टफोलियो के निर्माण में क्या-क्या समस्याएँ हैं, तो इसमें देखो निश्चित नियम का अभाव होता है और उपयुक्त मार्गदर्शन का अभाव होता है। ये दो तरह की समस्याएँ इसमें देखी जाती है। इसको थोड़ा डिटेल में सही से तरीके से पढ़ लेना। मापन क्या है, तो मापन मुख्यतः आंकड़ों को एकत्रित करने के से संबंधित होता है, वही मापन कहलाता है।
ई पोर्टफोलियो के लाभ क्या होते हैं? तो इसके मनोवैज्ञानिक लाभ होते हैं, सर्वत्र जो है इसकी उपलब्धता होती है, सुगम्यता होती है, इसमें कम लागत भी आती है, ठीक है। तो इस तरह से हो गया। इसके बाद जो है आपका कंप्यूटर आधारित प्रश्न बैंक क्या है, इसका आंसर आपको बताना है। पंद्रह नंबर है, विद्यार्थियों के अधिगम का मूल्यांकन करने के विभिन्न तरीके बताने हैं, जिसमें आपको पहला आता है अवलोकन के द्वारा, दूसरा है प्रदत्त कार्य के द्वारा, प्रयोजना कार्य के द्वारा, पड़ताल करके और ग्रेड दे करके, ठीक है। इसके बाद है आकलन के चार चरणों का वर्णन आपको करना है। तो प्रथम चरण में सूचनाओं के स्रोत आते हैं, द्वितीय चरण में जो है सूचनाओं को दर्ज करना होता है और तृतीय चरण में एकत्र सूचनाओं का अर्थ निकालना होता है। इसको भी आपको डिस्क्राइब करना होगा जब वर्णन करने की बात आएगी। तो इन पॉइंट्स को लिखना है, इन पॉइंटों को डिस्क्राइब करेंगे तो पूरे आंसर मिलेंगे आपको। सूचना एवं संप्रेषण तकनीकी आधारित परीक्षण निर्माण से निम्न टूल्स पर टिप्पणी करो। तो इसमें आपके एक तो हॉट पटाटोज है, गूगल है और सर्वे मंकी है। तो इन तीनों के जो टूल हैं इन पे आप थोड़ा सा जो है क्या करेंगे, टिप्पणी कर देंगे अपने हिसाब से। ये क्वेश्चन तो बनेगा, उसमें इस तरह के आएँगे, उत्तर तो ना होकर के मतलब ये बोल रहा है कि हॉट पटाटोज पे टिप्पणी करिए या गूगल पे या सर्वे मंकी पे, ध्यान रखना है आपको। ई ई पोर्टफोलियो निर्माण के महत्वपूर्ण उपकरण क्या है, तो वेब स्पेस भी है, इंटरनेट सेवाएँ भी है और गूगल की साइट भी है। इसके अलावा शिक्षा में तकनीकी का उदाहरण जो है वो क्या है, तो कंप्यूटर द्वारा शिक्षा देना जो है एक शिक्षण में तकनीकी का उदाहरण है। सर्वप्रथम कंप्यूटर सहायक अधिगम किस देश में शुरू हुआ था, तो ये सबसे पहले अमेरिका देश में शुरू हुआ था। ई लर्निंग में प्रस्तुतिकरण का आधुनिक तरीका जो है वो क्या है, तो प्रोजेक्ट पॉइंट प्रोजेक्शन है, पावर पॉइंट प्रोजेक्शन है, ठीक है। इसके बाद में नेक्स्ट जो है आपका, विश्व में सूचना एवं संप्रेषण विज्ञान शब्द का प्रचलन सब शुरू हुआ था, तो ये हुआ था 1950 में। इसके बाद जो है आपसे पूछा गया है श्रव संप्रेषण का माध्यम जो है, तो श्रव मतलब सुनना, तो उसको बोलते हैं हम ग्रामोफोन। उसके बाद संप्रेषण मतलब जो हम आदान प्रदान करेंगे अपनी बातों का। जनसंचार के माध्यम हैं, तो जनसंचार के माध्यम में आपको पहले बता चुका हूँ, समाचार पत्र है, रेडियो है, दूरदर्शन है, इंटरनेट है, ये सारे के सारे जनसंचार के माध्यम है। इसमें अगला क्वेश्चन है, आभासी कक्षा द्वारा अधिगम प्राप्त करने में छात्र खालिस्तान होते हैं, तो क्या होते हैं, सक्रिय होते हैं। और एस सेट के क्रियान्वयन में सहायता खालिस्तान द्वारा की जाती है, तो राज्य संस-, राज्य संस्था द्वारा की जाती है। इसके बाद में शैक्षिक तकनीकी सेल को आर्थिक सहायता खालिस्तान देता है, तो मानव संसाधन विकास मंत्रालय, ठीक है, ह्यूमन डेवलपमेंट जो है आपका डिपार्टमेंट वो देता है, human resources and development department. अच्छा, इग्नू द्वारा चलाए जाने वाला ऑनलाइन कार्यक्रम जो है ई ज्ञान कोश है। इसके बाद आपका नेक्स्ट जो है आपका वर्ल्ड वाइड वेब का प्रस्तुतिकरण जो है 1990 में किया गया था। ये एमसीक्यू भी बन सकते हैं, फिलअप्स भी बन सक-, बन सकते हैं। संसाधन केंद्र को विद्यालय के खाली स्थान स्थान पर होना चाहिए, तो मध्य स्थान पर होना चाहिए संसाधन केंद्र को।
इसके बाद में मल्टीमीडिया की पुस्तकें क्या है ये आपको बताना है, ब्रॉडबैंड तकनीक क्या होती है, ईमेल क्या होता है और सहयोगी अधिगम की विशेषताओं का संक्षिप्त में वर्णन करना है। तो देखो सहयोगी अधिगम में है विविधता का उत्सव मनाया जाता है या उसमें शामिल किया जाता है, व्यक्तिगत भिन्नता की स्वीकृति होती है, पारस्परिक विकास का बढ़ावा देते हैं और सीखने में छात्रों को सक्रिय सम्मेलन जो है मिलता है, ठीक है। तो इन सभी विशेषताओं को जो है आप अच्छी तरीके से डिस्क्राइब कर सकते हैं, क्योंकि वर्णन करना है तो ये बड़े क्वेश्चन में आता है। इंटरनेट द्वारा प्रदत्त सुविधाएँ कौन सी हैं, तो ईमेल है, फैक्स है, वर्ल्ड वाइड वेब है, ई कॉमर्स है, मोबाइल फ़ोन है, ये सारे के सारे इंटरनेट द्वारा प्रदत्त सुविधाएँ हैं। सोशल नेटवर्किंग साइट का नकारात्मक प्रभाव क्या हो सकता है, तो इसमें देखिए धन की और समय की बर्बादी होती है, प्राइवेसी का खतरा रहता है, विश्वसनीयता का अभाव, मतलब आप पूर्ण रूप से इस पर विश्वास नहीं कर सकते हैं, सोशल नेटवर्किंग पे आपकी कोई भी इंफॉर्मेशन लीक की जा सकती है, अवांछनीय सूचनाएँ जो है वो भी आपकी लीक हो सकती हैं या फिर आपसे आपको दे सकते हैं कहीं से भी, और मानसिक बीमारी का कारण भी बनता है, कभी-कभी इसके आदी हो जाते हैं लोग। तो ये सारी चीज़ें आपको ढंग से याद रखनी है और इनको आप अपने शब्दों में लिख सकते हैं। वर्चुअल कक्षा कक्ष के लाभ क्या होते हैं, तो इसका शीघ्रता से आयोजन किया जा सकता है, भौगोलिक बाधाओं से ये दूर रहता है, मतलब भौगोलिक बाधाओं से रहित होता है, और सत्र को रिकॉर्ड किया जा सकता है, ठीक है, और उसके अलावा जो है तकनीकी ज्ञान में वृद्धि भी करता है, ठीक है। हर सत्र, हर सत्र को रिकॉर्ड किया जा सकता है, यहाँ पे हर इधर आ गया है, यहाँ पे लिख देना, हर सत्र को रिकॉर्ड किया जा सकता है और तकनीकी ज्ञान में वृद्धि भी करता है। तो इस तरह से इसके लाभ है। अच्छा, सोशल वेबसाइट्स क्या होते हैं, ठीक है, ये आपको बताना है। उसके अलावा जो है सूचक क्रम यानी रूबिक क्या है, जो आपको मैंने पूछा था पहले ही। नासा की कार्य प्रणाली को आपको समझाना है। पोर्टफोलियो कितने प्रकार के होते हैं, अब थोड़े से हम बड़े क्वेश्चंस देख रहे हैं। सूचना क्रम का अर्थ क्या है और इसकी विशेषताएँ क्या हैं। और इसके बाद में ब्राइट स्टॉर्म क्या है और ब्राइट स्टॉर्म वेबसाइट किन किन विषयों को सम्मिलित करता है। गणित आधारित सॉफ्टवेयर का नाम बताइए, जो मैं आपको पहले बता चुका हूँ। वर्ल्ड वाइड टेलीस्कोप एप्लीकेशन को समझाइए। इसके बाद में है सूचना एवं संप्रेषण तकनीक आधारित आकलन मूल्यांकन टूल उपकरणों को समझाइए। बहुत ध्यान से समझना इन सभी क्वेश्चंस को। पोर्टफोलियो में प्रविष्टि हेतु दिशा निर्देश दीजिए। पोर्टफोलियो में जो भी आप आंकड़े डालोगे, जो भी प्रविष्टि करोगे, उसके दिशा निर्देश क्या होते हैं वो आपको बताने हैं। अवलोकन के प्रकार लिखिए और सूचक क्रम की उपयोगिता एवं भूमिकाएँ लिखिए। इंटरनेट और आपका जो है इंट्रानेट क्या होता है, ये जरूर आपको थोड़ा सा समझ के करना है, ठीक है। और मुक्त अधिगम क्या है एवं इसकी विशेषताएँ आपको लिखनी है। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के प्रकार एवं विशेषताएँ बताइए, मैं ऑलरेडी ऊपर बता चुका हूँ। पावर पॉइंट की विशेषताएँ बताइए।
इसके बाद में शिक्षण में कंप्यूटर का प्रयोग समझाइए, कंप्यूटर के भाग कौन कौन से हैं ये आपको बताना है, और मैंने आपको भाग भी बताए हैं। हर चीज़, बहुत सारे क्वेश्चंस का आंसर ऊपर दे दिए गए हैं, यहाँ पे बस केवल समराइज क्वेश्चंस हैं। और ब्लेंडेड लर्निंग क्या है ये भी मैं बता चुका हूँ। सोशल मीडिया का दुष्प्रभाव बताइए, तो ये भी मैं आपको बता चुका हूँ, इस अभी अभी बताया था हमने। विकीपीडिया क्या है ये आपको बता देना है, जो तथ्यों को देती है, ये ऐसी वेबसाइट है जो सभी तथ्यों को देती है। और यहाँ पर सूचना प्रौद्योगिकी के उपकरण कौन-कौन से हैं, तो इसमें आपका इंटरनेट भी आता है, कंप्यूटर आता है, मोबाइल आता है, और यानी कि सभी के सभी आते हैं। तो उपरोक्त सभी हो जाएगा जो हमने ऊपर पढ़ा था। उसके बाद में भारत में किस सुपर कंप्यूटर का निर्माण किया गया था, तो यहाँ पर जो है परम भी है और अनुराग भी है, तो अ और ब दोनों हो जाएंगे, तो यहाँ पे स ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे कहीं अगर क्वेश्चन जो है आपका अगर रिपीट हुआ तो उसको जरूर देख लेना, ठीक है। पेस्ट करने की सामान्य शॉर्टकट जो है कंट्रोल प्लस वी है। इसके बाद में आपका उन यूनिक्स किस प्रकार का ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो मल्टी यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम है। और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के लिए आवश्यक क्या नहीं है, तो प्रोजेक्ट भी चाहिए, प्रोजेक्टर भी चाहिए, और आपका इंटरनेट, इंटरनेट भी चाहिए, और माइक्रोफोन भी चाहिए। क्या नहीं चाहिए आपको वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करते समय? प्रिंटर की आवश्यकता नहीं है। अच्छा, अब इसके बाद में आपका नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, माइक्रो प्रोसेसर का विकास कंप्यूटर की खालिस्तान पीढ़ी में हुआ, तो फोर्थ पीढ़ी में, चौ-, चौथे जनरेशन में हुआ, ठीक है, चौथी पीढ़ी में हुआ, फोर्थ जनरेशन में। इसके बाद में है आपका माउस किस तरह का, अ, माउस की तरह का कार्य करने वाला इनपुट डिवाइस जो है वो क्या है, तो ट्रैक बॉल है, ठीक है, ट्रैक बॉल, इसको आप इंग्लिश में भी लिख सकते हैं, ठीक है, ट्रैक बॉल। इसके बाद में आपका जो नेक्स्ट है, इसमें पूछा गया कंप्यूटर का शाब्दिक अर्थ जो है वो संगणक कहलाता है, आपको अच्छी तरह से पता है। उसके बाद में है कॉपी करने की सामान्य शॉर्टकट, शॉर्टकट जो है कंट्रोल प्लस सी होती है। और यहाँ पर जो है एजुसेट जो है खाली स्थान का नाम है, तो ये एक उपग्रह का नाम है, सैटेलाइट उपग्रह का नाम, ठीक है। इसके बाद आपका जो सूचना एवं संप्रेषण तकनीकी परिभाषा, तो किसी व्यक्ति और समूह के विचारों, भावों, संदेशों, सूचनाओं आदि को अतिशीघ्र दूसरे व्यक्ति या समूह तक प्रेषित करना संचार या संप्रेषण कहलाता है, और इस व्यवस्था का संचालन करना सूचना एवं संप्रेषण तकनीक के अंतर्गत आता है। आधुनिक कंप्यूटर के जनक कौन है, तो आधुनिक कंप्यूटर के जनक जो है एलन ट्यूरिंग है, तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना कि एलन ट्यूरिंग है। इसके बाद में रोम का पूरा नाम तो रीड ओनली मेमोरी है। गूगल की खोज किसने की, तो लेरी पेज और सर्गे ब्रिन ने की थी, तो ध्यान रखना है आपको ये नाम। इसके बाद में आपका नेक्स्ट जो है फेसबुक का प्रारंभ कब और किसके द्वारा हुआ, तो मार्क जुकरबर्ग के द्वारा फेसबुक की स्थापना जो है 2004 में की गई थी। इसके बाद और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं उनको आप देख लीजिए। शिक्षा में सूचना संप्रेषण तकनीक के लाभ और सीमाएं आपको बताना है, अथवा में है आपका कंप्यूटर की मुख्य विशेषताएं लिखनी है। सातवां क्वेश्चन जो है कंप्यूटर सॉफ्टवेयर की प्रमुख विशेषताएं आपको बतानी है, सॉफ्टवेयर की ध्यान रखना है। अथवा में है कंप्यूटर सॉफ्टवेयर की उपयोगिता जो है आपको बतानी है। इसके बाद में एम एस डोस का पूरा नाम लिखिए और इसके प्रमुख रूप से कितनी फाइलें होती हैं ये आपको बतानी है। अथवा में यूनिक्स सिस्टम की संरचना पर प्रकाश डालना है।
इंटरनेट की प्रमुख विशेषताओं का उल्लेख करना है। बहुत सारे क्वेश्चन जो आप खुद लिख सकते हैं, बहुत ध्यान से आपको जो है एक बार प्रिपेयर कर लोगे तो आसानी से आप लिख पाओगे। विद्यालय वातावरण में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के लाभ क्या हो सकते हैं ये आपको बताना है। सामाजिक नेटवर्किंग क्या होती है, इसके लिए गूगल और यहाँ पे फेसबुक है, ये फेसबुक और एवं ट्विटर का जो है आपको वर्णन करना है। अथवा मैं एजुसेट क्या है, शिक्षा के क्षेत्र में एजुसेट के प्रमुख कार्यों के बारे में बताइए, बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद में है मूल्यांकन से आप क्या, आपका क्या अभिप्राय है, मूल्यांकन और मापन में अंतर आपको बताना है। इंग्लिश में भी ये लिख दिया है क्वेश्चन, तो थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है। जो बच्चे इंग्लिश मीडियम के हैं उनके लिए बड़े क्वेश्चंस जो हैं यहाँ पे इंग्लिश में प्रोवाइड कर दिए गए हैं। Explain the role of I T C T in contemporary education, समकालीन शिक्षा में आईटीसी की भूमिका का वर्णन कीजिए। What is power point presentation, power point प्रदर्शन के, प्रदर्शन क्या है इसको समझाइए। इसके बाद में है describe the ill effect of audio visual means, यानी दृश्य श्रव्य साधनों के कुप्रभाव का वर्णन कीजिए। अथवा में है शिक्षा में सूचना एवं संप्रेषण तकनीक की उपयोगिता का वर्णन कीजिए। पुस्तकालय की आवश्यकता एवं महत्व का वर्णन कीजिए, या फिर अनुशासन से क्या अभिप्राय है, स्कूल अनुशासन को महत्व के महत्व को समझाइए। एक चीज़ आपको बता दूं कि मैंने जो भी आपको nine zero, eight zero one, eight zero two, eight zero three, eight zero four, eight zero five अभी आप देख ही रहे हैं, तो इन सभी विषय के जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दिए हैं उसमें से भी कुछ क्वेश्चंस जो हैं आपके इस एग्जाम पेपर में आएंगे, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। और साथ ही साथ आपको बता दूं आएंगे, ठीक है। और साथ ही साथ आपको बता दूं कि आपका प्लेलिस्ट जो है उसको ज़रूर देख लें, उसमें सबको आपको मिल जाएगा। तो प्लेलिस्ट इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। इसके बाद में आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्यामपट्ट के विभिन्न प्रकारों एवं महत्व को महत्व पर प्रकाश डालें, ठीक है। इसके अलावा अथवा में खोज विधि क्या है, इसके गुण और दोष का वर्णन करें। इसके बाद में है शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में चलचित्र और वृत्त चित्र का प्रभावी प्रयोग किस प्रकार किया जा सकता है, इसको समझाइए। विभिन्न क्षेत्रों में कंप्यूटर के उपयोग का वर्णन जो है आपको कर देना है। इसके बाद जो है आपसे पूछा गया है कंप्यूटर के इनपुट डिवाइस का संक्षिप्त वर्णन करना है, मतलब इनपुट डिवाइसेस कौन-कौन सी है उनके बारे में लिख देना है, जैसे कीबोर्ड है, माउस है, आपका जॉयस्टिक है, ठीक है ना, है, और भी बहुत सारे हैं, तो उन सभी को आप बता सकते हैं कि ये इनपुट डिवाइस है, उनका ये कार्य है, तो आप आसानी से अपने शब्दों में लिख सकते हैं। इंटरनेट क्या है और इंटरनेट के महत्व पर प्रकाश आपको डालना है। डेटा संग्रह और विश्लेषण क्या है ये आपको समझाना है, और बातचीत और ज्ञान साझा करने के लिए सामाजिक नेटवर्क के बारे में आप क्या जानते हैं ये आपको बताना है, जिसको हम सोशल नेटवर्क्स बोलते हैं, ठीक है। सोशल नेटवर्क के बारे में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो ये थे महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला उत्तरों के साथ में। बहुत सारे मैंने आपको क्वेश्चंस करा दिए, इनको जरूर आप एक बार पढ़े, पढ़ें, रिवाइज करें और देखें कि आपने क्या-क्या पढ़ा था और कितने आपने छोड़ दिए थे। इन सभी को एक बार जरूर रिवाइज करें और अच्छे तरीके से याद करें। Thank you very much, have a good day. Next video आपका फिर से मिल जाएगा जो आपका 806 का है।